हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Satya Excellent यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों यहाँ पर निकल के आ रही है एक नई वैकेंसी जो कि bharat electronics limited की तरफ से वैकेंसी निकल के आ रही है, जिसमें यहाँ पर जिसके पास ग्रेजुएट है, अर्थात यदि आपने ग्रेजुएट कंप्लीट कर दिया तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इसमें बी कॉम इसमें मांगा गया है, इसको आप ध्यान रखिएगा। और ये जो आपका फॉर्म है ये आपका डेट मेंशन किया गया बाईस सात दो हज़ार बीस को ये आपका डेट है, इसमें जारी किया गया नोटिफिकेशन का। और यहाँ पर हम आ जाते हैं कि यहाँ पर जो आपका है कितना इसमें आपको कितना आपको पेमेंट दिया जाएगा और ये जो आपका पासिंग ईयर है कब मांगा गया है और इसमें किस तरह परसेंटेज रहेगा तो आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। तो इसमें आप देख सकते हैं ये ग्रेजुएट इन बैचलर ऑफ यहाँ पर कॉमर्स से आपका होना चाहिए और इसमें जो आपका परसेंटेज मांगा गया है, यदि आप जनरल और ओबीसी के अंतर्गत आते हैं तो आपको साठ परसेंट यहाँ पर अनिवार्य मांगा गया है और यदि आप एस सी एस टी और पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट हैं तो आपको पचास परसेंट आपके होना चाहिए, तभी आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पर दोस्तों जो यहाँ पर पासिंग आपका ईयर रखा गया है वो आपका एक छः अट्ठारह रखा है, मतलब कि अट्ठारह आपका पासिंग होना चाहिए। और दोस्तों यहाँ पर अब बात करते हैं यहाँ पर कुछ इसकी क्राइटेरिया की, तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं सबसे जो ज़रूरी बात है वो आपकी ये है कि यहाँ पर पहला आपका जो लिखा गया है कैंडिडेट मस्ट बी फ्रॉम कल कर्नाटका स्टेट ओनली, अर्थात ये जो फॉर्म है केवल कर्नाटका के ही लोग फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, अदर स्टेट के नहीं कर सकते हैं। यदि आप अदर स्टेट के रहने वाले हैं तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा, कोई भी नई वैकेंसी आती है तो आपको बता दिया जाएगा। यहाँ पर दोस्तों बात करते हैं इसकी कुछ इसकी अलग जानकारी की, तो यहाँ पर जैसे आप नीचे आ जाते हैं तो सिलेक्शन प्रोसेस की कि आपको इसमें सिलेक्शन कैसे मिलेगा, तो यहाँ पर साफ साफ लिखा गया देख सकते हैं selection will be partly on the basis of the merit, अर्थात ये जिसमें आपका जो सिलेक्शन हो रहा है आपका मेरिट पर होना है। अब दोस्तों देखिए यहाँ पर मेरिट आपको कैसे बनेगा, इसमें टेंथ और यहाँ पर ट्वेल्व और यहाँ पर बीकॉम का यहाँ पर आपको एक मेरिट तैयार किया जाएगा, उसके अनुसार इसमें आपको सिलेक्शन का प्रोसेस इसमें मिलेगा, इसमें आपको मेरिट में नाम आता है तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा। आगे दोस्तों इसमें जो आपका सबसे जो ज़रूरी चीज़ लिखा गया है वो आपका ईमेल आईडी, आपका ईमेल आईडी सही होना चाहिए, फॉर्म भरते समय आप ध्यान रखिएगा। आगे यहाँ पर बात करते हैं कि कितना आपको इसमें दिया जाएगा, जो भी ट्रेनिंग के दौरान जो आपको पेमेंट दिया जाता है, तो यहाँ पर साफ मेंशन किया गया है मंथली आपको यहाँ पर दस हज़ार पाँच सौ रुपये मेंशन किया गया है, अर्थात सभी कैंडिडेट को। और इसमें जो आपका ट्रेनिंग ड्यूरेशन चलेगा वन ईयर का ट्रेनिंग इसमें चलेगा, इसको भी आप ध्यान रखिएगा। और दोस्तों यहाँ पर एप्लीकेशन फ़ीस की बात करें तो फॉर्म भरने का इसमें कोई भी आपको आप पैसा नहीं देना पड़ेगा, इस बात को आप ध्यान रखिएगा। और ये अप्रेंटिसशिप के पद पर आपकी वैकेंसी निकल के आ रही है bharat electronics limited की तरफ से। और इसमें वैकेंसी की बात करें तो इसमें मेंशन नहीं किया गया है कि कितनी यहाँ पर वैकेंसी निकल के आ रही है, तो इस बात को आप ध्यान रखिएगा।
और इसका जो लास्ट डेट की बात करें तो इसका जो लास्ट डेट मेंशन किया गया है आठ अगस्त 2020, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर ऑन ऑफ बिफोर रखा गया, अर्थात आठ आठ दो हज़ार बीस तक आप इस फार्म को अप्लाई कर सकते हैं। और इसका जो अप्लाई करने का प्रोसेस है, सबसे पहले तो आपका यहाँ पर अप्रेंटिसशिप की ऑफिशियल वेबसाइट पे आपको रजिस्ट्रेशन करना अनिवार्य है। बिना रजिस्ट्रेशन के आप फॉर्म को अप्लाई नहीं कर सकते हैं और वहाँ से आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इसका जो ऑफिशियल वेबसाइट है W W W apprenticeship dot India dot O R G है, जहाँ से भी इस फॉर्म को अप्लाई भी कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं होगा। और यहाँ पर बहुत सारी जानकारी दी गई, जैसे कि आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर एक छोटी सी जानकारी निकल के आ रही थी जो कि bharat electronics limited की तरफ से आ रही थी। उम्मीद आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। पसंद आई तो वीडियो पर लाइक करके अपने दोस्तों से शेयर कीजिएगा, ताकि इस तरह की कोई भी जानकारी आती है तो आप तक पहुँच पाए। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।